अपने ब्रेकप के बाद एक लड़की होमटाउन में आकर लाइफगार्ड का चॉप करती है वहाँ पर इस स्कूल के लड़के से उसका अफेर हो गया था अब क्या ये अफेर उस लड़के के लाइफ को डिस्ट्राइ करेगा या एक न्यू डारेक्शन देगा ये हम आज के हमारे मुवी दे लाइफगार्ड ये 2013 के एक होल्यूड मुवी में देखेंगे अगर आपको वीड़ोच रखता है तो प्लीज इससे लाइक और कमेंट जरू कर दीजेगा अब बिना किसी दरी के एक्स्पिनेशन स्टार्ट करते है मुवी स्टार्ड होती है और हम हमारे में गारेक्टर ली को उसके बॉफ्रेंड के साथ देख सकते है उसे छोड़ कर कुछ दिनों के लिए घर जा रहा था उसका बॉफ्रेंड इंडिया ने तो इंडिया जा रहा था ली हमारी एक जनरलिस्ट है और ली का बावर ने उसका बॉस भी था एक जगा पर छोटे से टाइगर की डेथ हो गई थी वही पर वो इन्वेस्टिकेशन करने के ले गई किसी आदमी ने एक छोटे से टाइगर को एज़ पेट घर में बंद करकर रखा था उस बेबी ने वहाँ से निकलने के बहुत कोशिश की पर वो निकल नहीं पाया फाइनली उसकी वही पर डेथ हो गए ये स्टोरी सुनने के बाद ली को बहुत ही बुरा लगता है ये सिनारियो उसके लाइब से पैरलल है उसे आज कल अपनी लाइब में स्टक लग रहा है वो निकलने के बहुत कोशिश कहती है पर निकल नहीं पाय रही जब उसका बाइफरेंड वापस आया तो एक दिन उसकी बात उसने सुनी उसे पता चला कि वो अपने कलीक से हमेशा उसके रिलेशन्शिप के बार में जूट कहता था ली के बारे में किसी को भी पता नहीं था ये सब सुनकर ली को बहुत बुरा लगा वो निकल नहीं चाहती थी तो सब कुछ छोड़कर अपने घर आ जाती है घर में उसकी मदर ने सब को स्टोरेज का सामान रखा था मदर ने कुछ न्यू क्रास स्टार्ट किया लीस का मज़ा को डाती है मदर कोई बात अच्छे नहीं लगती रात में डिनर करते हैं अगली ने अपने पैरन्स को बता दिया इक कुछ दिनों के लिए मैं यही रहने वाली हूँ पैरन्स कहते हैं कि तुम 30 साल की हो तुम ऐसे कैसे घर पर रह सकती हो ली ने कहा कि मुझे सिर्फ कुछ ताइम चाहिए उसने जीस तरीके से अपनी लाइफ को एक्स्पेट किया था उस तरीके से कुछ हुआ नहीं है अब तक उसे लाइफ में एक सही डारेक्शन मिली नहीं वो अपनी लाइफ से ज़रा सैड है तो इसलिए थोड़ा टाइम निकालना चाहती है उसके वादर इस बात के लिए बहुत ही सपोर्टिव थे ली के साथ टाइम स्पेंट करना उन्हें बहुत अच्छा लगता है अगली दिन ली अपने स्कूल के फ्रेंड टॉड से मिलने के लिए आई टॉड उसे देखकर बहुत ही खुश था टॉड आर्ड गालरी में काम करता है तो उसने कितना भी ब्रेक लिया तो कोई भी फरग नहीं पड़ता उसने ली से पूछा कि तुम कितने दिनों के लिए यहाँ आई हुई हो ली गहती है कि ज़रा टाइम के लिए मैं यही रहूंगी टॉड ने उसके बॉइफ्रेंड के वारे में पूछा ली ने उसे सब कुछ सिच्वेशन बता दि ली गहती कि अब तुम अपने सारे प्लांस कैंसर कर दो हमें मजे करने है है स्कूल में इनकी ग्रूप में और एक फ्रेंड थी जिसका नाम था मेल ली जाकर उससे मेल दिये अब वो असिस्टंट प्रिंसिवल बन गई थी तो उसे इस तरीके से देखना यह उसके लिए बहुत ही वियर्ड था वो बिल्यू नहीं कर पाती कि मेल अब इतनी सुदर गई है क्योंकि हाई स्कूल में बहुत सारी अलग-अलग चीज़े वियर्ड शीज़े क्या करती थी ली ने उसे पुचा कि आज कल चल क्या रहा है मेल गयती है मैं और मेरे हजबन प्रिंगनट होने का ट्राय कर रहे है सिक्स मंच हो गे पर फिर भी अब तक कुछ भी नियूस ने आई इसी वज़े से आज कल वज़रा स्टेस रहती है ली ने उसे सिगरेट आफर की वो पहले लेने रही थी पर बाद में उसने ले ली वो भी थोड़े से फिर से मजे करना चाहती थी स्कूल में उसे स्टिक रहना पड़ता है सब कुछ रूल्स को फॉलो करना पड़ता है पर आज उसे बहुत ही फ्री लगा शाम में सारे फ्रेंड्स मिलकर डिनर के लिया आए ली से उन्होंने बुचा कि अब तुमारा प्लान क्या है ली कहती दिक में फिर से लाइफ गार्ड की जॉब करूंगी मेल ने कहा कि वो जॉब तुम है स्कूल में करती थी अब तुमें यह नहीं करना चाहिए ली वेसे भी ब्रेक पर है तो उससो कुछ भी जादा फरह नहीं परता यहाँ पर इस डिनर के वग मेल का हस्बंड भी था मेल का इस तरीके से उसके फ्रेंड से मिलना है उससे जादा अच्छा नहीं लगता क्योंगी जैसे हमें पता है कि लीग और टॉड इतने जादा रिस्पोंसिबल नहीं है वो किसी भी टाइम पर कुछ भी कर सकते है अगली दिन ली ने लाइफ गार्ड का जॉब ले लिया वो आपर एक हाई स्कूल के लड़के जो मिली जिसका नाम था लीडल जेसन जेसन यहाँ पूल के पास ही रहता था तो हमेशा वो यही पर आता रहता है ली जब सब बच्चों पर नज़र रग रही थी तो कुछ बच्चे भागते भागते गए उसने कहा कि तुम यहाँ पर भाग नहीं सकते तो सब बच्चों ने कागस को गिला करकर उसे बहुत मारा उसे बहुत सारी गालिया भी थी ली इन बच्चों को बैन कर देती है और इसके बाद खुद रोनने लग गई थी थोड़ी देर में जब जेसन वापस आया तो उसे पुछता है कि क्या हुआ ली ने कहा कि वो एक छोटा सा बच्चा है जो गैंस्टर की तरह भीह उगाता है वो कहा भर रहता है मैंने उसे स्विमिंग बूल से बैन कर दिया है जो भी हुआ था ये सारी चीज़ उसने जेसन को बता दी नेकसे नम मेल और उसके हस्बन को देखते हैं मेल आज राद ली और टॉड के साथ फिर से डीनर करने के लिए जाने वाली थी तो हस्बन कहता है कि जादा ट्रिंग मत करना मेल ने कहा कि इससे जादो कुछ फरक नहीं पड़ेगा पर फिर भी हस्बन के लिए मान जाती है आज एक शॉप के बार ली और टॉड को जेसन और उसके फ्रेंड्स मिले जेसन की फ्रेंड मैट ने कहा क्या आप हमें बियर दिलवानी के लिए हेल्प कर सकते हो टॉड ने कहा कि इसके बदले में हमें क्या मिलेगा हेल्प करने के बदले में टॉड को जॉइन चाहिए था ये बच्चे इसके लिए मान जाते है जब बाय करने के लिए रात में इस सब पोचे तो उनके साथ मेल भी थी मेल ने इन बच्चों को देखा और वो बहुत ही ज़ादा गुस्सा हो जाती है उसने कहा कि सारे बच्चे मेरे स्कुल में जाती है मैं वाइस प्रेसिटन्ट हो मैं इस तरी कैसी चीज़े नहीं कर सकती है तोड कहिता है कि जादा वरी मत करो तबी जेसन और उसके फ्रेंड्स ने कहा कि अब हम स्कुल में नहीं आने वाले है वो ड्रॉब लेकर एक न्यू सिटी में जाने वाले थे तोड ने कहा कि अब ये तुम्हारे स्टुडन्ट नहीं है तुम जादा वरी मत करो पर फिर भी मैल इसे सपोर्ट नहीं कर सकती थी वो गाड़ी में ही रुकी मैल के साथ इन फ्रेंड्स में से एक फ्रेंड्स रुका हुआ था मैल उसे समझाती है कि मेरा भी हाई स्कूल में जादा कॉंसेंट्रेशन नहीं होता था पर बाद में उसने बहुत अच्छे से स्टडी किया और अपनी लाइफ को अब उसने सुधार लिया है इस कन्वर्सेशन से इस बच्चे को अच्छे डारेक्शन मिली और वो स्कूल से ड्रॉप नहीं करने वाला ली टॉर और जेसन के फ्रेंड्स ये सब आगे गए फिर स्मोक करते है ली ने जेसन को समझाया कि तुम्हें इस तरीके से जाना नहीं चाहिए अपने हाई स्कूल एजुकेशन को यहाँ पर कंप्लीट करना चाहिए अगर तुमने नहीं किया तो लाइफ हार्ड हो सकती है जेसन कहता है कि टाउन बहुत ही घटिया है हर कोई उन्हें हेट करता है ली ने कहा कि यह जो एक्स्पिरियंस है यह तुमारे लिए बहुत ही इंपोर्टन्ट है तुम्हें हर कोई सपोर्ट कर रहा है तुम स्कूल में जा सकते हो तुम्हें कोई काम नहीं है स्मोक करने के बाद ली और टॉर जब फिर से वापस आया तुम मेल रोने लगी तो कहती है आज रात मुझे तुम लोगों के साथ मजे करने थे वो ने अपनी सारी टेंशन बता दिया किस तरीके से उप्रेइनन्ट होने पा रही है इन्हें मेल के लिए बुरा लगा और घर आकर उसे रिलाइस करते है ड्रिंक्स वगरा करकर इन्होंने हैंग आउट किया और मेल को भी रात बहुत ही अच्छी लगी अगली दिन ली जब अपने काम पर आई तो जेसन का फ्रेंड मैट इस स्विमिंग पूल के पास ही सोय हुआ था ली ने उसे पुझा कि क्या हुआ तो मैट ने कहा कि मेरी मदर ने मुझे घर से पाहर निकाल दिया मेल को चुटी थी और घर पर बोर हो रहा था तो ली और टॉट के साथ वो हैंग आउट करती है इन्होंने लॉंग ट्राइव ली और बहुत मजी किया ये जब वापस आये तो जेसन और उसके फ्रेंज को स्केट बोर्ट करने के लिए पुलिस ने अरेस्ट किया था ली के थी कि आप ये सब कर क्या रहे हो इस तरीके से आप इन्हें अरेस्ट नहीं कर सकते है वो एक रिपोर्टर थी तो इस वापस जेसे पुलिस भी डर जाते है और वहाँ से चले के इसके बाद ये सब फिर से हेंग आउट करते है इसमें आज मेल का हस्बन भी था ये सब जो भी स्मोक कर रहे थे इम मेल की हस्बन को अच्छा नहीं लगता ली और जेसन बात करते है ली ने जेसन से खा तुम्हारा फ्यूचर का प्लान क्या है जेसन को कुछ भी पता नहीं था तो ली उसे लेक्चर देने लग गई जेसन उसे कहता है तुमने सब कुछ प्लान करकर रखा था पर फिर भी तुम बहुत ही सैड हो ली इस पर कुछ भी बोल नहीं पाती गर पर आने के बाद मेल और उसके हस्बन के बीच में जगड़ा हो जाता है उसे लगता है मेल इस सिचुईशन को सिरेसली ले नहीं रही उसे खुद का ख्याल रखना चाहिए अगले दिन जब ली और जेसन ने पूल के पास हैंग आउट कर रहे थे तो ली ने उस लीटल टाइगर को क्या हुआ था इसके बारे में जेसन को बता है जेसन कहता है तुमने जो आर्टिकल लिखा वो लोग पढ़ेंगे और नेक्स टाइम शायद कोई ऐसा नहीं करेगा वो उसके पास आकर उसे हग कर लेता है थोड़ी दर में जिस छोटे बच्चे ने ली को सताय हुआ था वो उसके पास आकर उसे सौरी कहता है उसने बहुत ही रिक्विस्ट की तो ली ने फिर सो स्विंग पूल में आने के लिए अलॉग कर दिया वो ली से गयता है कि प्लीज जेसन को पतातो कि मैंने आपसे माफी मांग किया वो मुझे तंग ना करे इसका मतलब है जेसन ने उसे धमका कर यहाँ भेचा हुआ था ली को यह सब बात बहुत ही स्विट लगी रात में बारिश होने लगी तो जेसन भी ली के कार में बैठ गया था यह दोनों एक दूसरे के करीब आने वाले थे ली को यह रेलाइज हुआ और वो वहाँ से दूर चली जाती है फिर रात में अपने फ्रेंज के साथ स्विमिंग पूल पर आये ली और जेसन ने एक दूसरे को ही देख रहे थे ली वाशरों आये तो जेसन उसके पास आ जाता है जेसन ने बुचा कि अगर हम दोनों के बीच में कुछ हुआ तो क्या फरक बढ़ता है सब कुछ ठीक हो जाएगा वो फिर उसे किस कर लेता है और यही पर यह दोनों इंटिमेट हो गए आज रात ली घर पर बहुत ही लेट आयी थी तो उसकी मदर उस पर बहुत ज़्यादा गुस्सा हो जाती है उसने कहा कि तुम इस घर को होटेल की तरह ठीट नहीं कर सकती तुम्हें कि उस रिस्पॉंसिबिलिटीज लेनी चाहिए मदर का कुछ काम था जो उसने फादर को दिया हुआ था पर फादर इसके बारे में भूल जाते है क्योंकि उन्हें ली के साथ टाइम स्पेंट करना है मदर इस बात से और भी जादा फ्रस्टेड़ होगे पर ली और फादर खुश थे क्योंकि आज उन्हें एक दूसरे के साथ हैंग आउट करने के लिए मिला स्विंग पूल पर आने के बाद ली जेसन के बारे में ही सोच रही थी इसी मुवमेंट पर एक छोटा सा बच्चा स्विंग पूल में गिर गया और इसका ध्यान नहीं था बाद में उसे और जल्दी से बचा लेती है घर आते वक्त ली ने फिर से जेसन को देखा ये दोने एक लिक के पास आए जेसन कहता है कि वर्मान बहुत ही प्यूटिफूल है वहाँ पर में फिस वेकर कैच करता था ये दोनों फिर से एक दुसरे को किस कर लेते हैं इसके बाद इनकी रिलेशनशिप कंटिनू हुई थी एक दिन ली ने जेसन से बूचा कि तुम कब जाने वाले हो जेसन कहता है कि एक दो विक में में निकल जाओंगा उसने कुछ पैसे सेव करकर रहके उसके पास 400 डॉलर्स दे ली ने कहा कि इतने इनफ नहीं है तुम्हें at least 1000 डॉलर्स चाहिए तुम थोड़े दिन यहीं पर रुख जा कुछ अगर और पैसे आ जाएंगे उसके बाद चले जाना ली नहीं चाहती थी कि जेसन इतनी जल्दी यहां से चला जाए एक रात पार्टी पर मेल ने ली से कहा तुम ऐसा कुछ भी मत करना चो तुम्हें रिक्रेट करना पड़े ली कहती कि मैंने ऐसा कुछ भी नहीं किया है जेसन की फ्रेंड मैट को जल से जल इस ताउन से निकलना था टोड़ने कहा कि मैं भी पहले इस टाउं से निकलना चाहता था पर यहाँ पर वो स्टक है उसकी जौब है उसके पैरंट से यहाँ पर है यहाँ से जान नहीं सकता वो मैट को सहारा दे रहा था पर उसके बाद उसे हो हाथ लगाने लग गया मैड ने कहा कि मैं गे नहीं हूँ और वहाँ से चला जाता है गुस्से में जैसन के पास आया और कहा कि हमें कल के कल निकल जाना चाहिए जैसन कहता है कि मुझे और भी कुछ पैसे सेव करने है जरा एक दो विक्स लग सकते है मैर बेजारे इस सब बातों से बहुत ही साइड हो गया ली के घर पर उसके पैरंस मिलकर एक रूम बनवा रहे थे यही दिखाने के लिए जेसन को ली लेकर आई ली के पैरंस अपने हतों से खुद बना रहे थे इसका मजाग ली ने उड़ाया यह सब बाते ली की मदर सुन लेती है और इस पर वो बहुत ज़्यादा अपसेट हो गई उसने कहा कि तुम इस तरह की से वापस कैसे आ सकती हो बचपन से लेकर आज तक मैंने तुमारा खैल रखा है पर मदर को बढ़ता है ली एक छोटी बच्ची की तरह बहेव करती है यह मदर को अच्छा नहीं लगता उसने उसे घर से बाहर निकाल दिया ली फेस जेसन की घर पर आके और यही पर अब वो रहने लग गई थी एक दिन उसे एवर्ड फंशन से एक मैसेज आता है उसने जो आर्टिकल लिखा था उसने उन्हें एवर्ड दिया है इसका प्राइस थाउजन डॉलर से है इसमें ये भी लिखा था कि आपने जनरलिजम छोड़ दिया यह सुनकर हमें बहुत भुरा लगा क्योंकि आप बहुत ही टैलेंटेड हो इसके बाद जेसन ली से मिलने के लिया है और जब एक किस कर रहे थे तो टॉड इन्हें देख लेता है मेल आजकल अपने लाइफ के साथ ज़ादा सीरियस नहीं है तो यह बात उसके हजबन को सही नहीं लगी उसने मेल से बुचा क्या तुम सचुष में प्रिगनन्ट होना चाहती हो मेल ने कहा कि हाँ होना चाहती हो हस्बन गहता है तो अभी क्या भी मेरे साथ इंटिमेट हो मेल यह नहीं चाहती थी तो इस पर इनका जगडा हो किया सब कुछ बाते बताने के लिए वो टॉड के पास है बाते करते करते टॉड के मुझ से निकल जाता है कि लिए जेसन के साथ रह रही है इस बात से मेल बहुत ज़्यादा गुस्ता होगी इनके ग्रूप में वो भी इन्वाल्ड है अगर किसी को इस बारे में पता चला तो उसकी जॉब भी चाह सकती है वो गुस्ते में ली के पास है जेसन भी वही पर था उसने जेसन से कहा तुम्हारे पैरंट्स के पास चलते है उन्हें ये सब चीज़े पता होनी चाहिए वो ली पर वे बहुत ज़्यादा गुस्ता थी उसने कहा कि तुम मेरी लाइफ क्यों डिस्ट्राइ करना चाहती हो मैं स्कूल में तुमारी जेसी थी पर बाद में मैंने मेरी लाइफ को एक अच्छी तरीके से डारिक्शन दी है तुमने मेरी पूरी लाइफ बरबात कर दी मैल यसे अब चीज़े जेसन के फादर को बताने वाली थी पर जेसन ने कहा कि मैं स्कूल को बता दूँगा कि तुम हमसे ड्रग्स बाय कर रही थी मैल इस बात से और भी ज़्यादा गुस्ता हो गए एक दिन जब ली और जेसन जंगल में जाकर हैंग आउट कर रहे थे तो वहाँ पर उन्होंने मैट की डेड़ बाड़ी देखी उसने सुसाइड कर ली थी उसे इस ताउन से जेसन की साथ निकलना था पर जेसन ने उसे ज़्यादा सपोर्ट नहीं किया इससी वज़े से उसने सुसाइड कर ली थी ये दोनों ही देखकर बहुत ज़्यादा डिस्टब हो जाते हैं जेसन रोने लग गया जेसन ने कहा उसके बड़े ब्रदर ने भी सुसाइड की थी अब और एक पुलिस ओफिसर जाकर फिर से उसे वही निउस देखा पुल के पास होए और दूसरी रात अपनी मदर ने जो घर बनवाया था उसमें जाकर सो जाती है उसके घर से जाने के बाद उसकी कैट मिसिंग थी ये भी उसे मिल गई जेसन ने जब इस स्कूल को छोड़ दिया तम मेल उसके फादर से बात करती है उन्हें फिर से समझाने की कोशिश करती है जेसन को इस तरीके से स्कूल से मत निकाली है जेसन के फादर ने कहा कि जेसन के लाइफ में अल्रेडी बहुत सारे प्रॉलम्स है यहाँ से दूर जाने का डिसीजन उसके लिए अच्छा होगा मेल ने लीग और जेसन के बीच में जोग भी हुआ इस सब के लिए उस सौरी कहते है फादर कहते है लाइफ में इस तरीके से अजीब अलग-अलग चीज़े होती रहती है हमें इस पर इतना ज़ादा सोचना नहीं चाहिए जेसन के फादर के जाने के बाद मेल को मनाने के लिए उसका हजबन आ गया उसे वो सौरी गहता है जिस तरीके से हजबन वाइब जगर थे उसके बाद एक दूसरे को माफ कर देते है उसे तरीके से इन दोनों ने भी एक दूसरे को माफ कर दिया था मेल ने अपने स्कूल के बोर्ड को सारी सिचुएशन समझाई थी पर इसमें उन्हें नहीं लगता कि मेल का कोई भी फॉल्ट है तो इस वज़े से उसे वो फायर नहीं करते है ली घर पर आये और सारे सामान को ठीक से रग देती है अपने मदर के लिए उसने वेबसाइट वेगरा बना कर रखी थी मदर को अच्छा लगा कि ली कुछ ना कुछ तो responsibility ले रही है ली अब घर में रह सकती थी मैट के funeral पर ली और मेल फिर से एक दुसरे से मिले ली ने मेल को sorry कहा और मेल उसे माफ कर देती है अब इसके बाद Jason के जाने का दिन आ गया था वो ली से मिलने के लिए आया ली को अपने article के लिए जो thousand dollars का check मिला था यह वो Jason को दे देती है उसने कहा कि तुम बहुत ही amazing हूँ कभी भी अपने आप पर doubt मत करना अच्छे से महनत करना और life में तुम success हो जाओगे इसके बाद ली भी अपनी city में फिर से वापस चली जाती है वो अपने काब में अच्छी थी पस्ते break up की वज़े से जरा break लेने के लिए वो यहाँ पर आई हुई थी तो फिर से ओ लोट जाती है जेसन भी अपने टाउन में जाका सही तरीके से सेटल हो गया था और ली के न्यूयॉक के अड्रेस पर वो लेटर लिखता है इनकी relationship कैसी भी हो फिर भी एक दूसरे को life में आगे बढ़ने के लिए उन्होंने इंस्पार किया था इसे के साथ यह movie end हो जाती है अगर आपको वीडियो अचल लगा तो प्लीजी से लाइक और कमेंट जरू कर दीजेगा यह बहुत सारी movies लेकर आधा रहता हो तो प्लीजी चानल को सब्सक्राइब कर दीजे और bell notification icon दोन में मत भूलेगा हम फिर से मिलेंगे और एक ने movie के साथ तब तक लिए thank you और आप अपने आपका ख्याल रखिया है